Hello students and welcome to the class of information technology. पिछले क्लास में हम लोगों ने देखा था डिफरेंट इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर के बारे में। आज हम लोग सेशन फोर में बात करने वाले हैं चैटिंग विद अ Contact. जो इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर है उनके थ्रू हम लोग चैटिंग देखने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे गूगल टॉक के थ्रू तो हम लोग कैसे चैट कर सकते हैं। अगर कोई पर्सन हमारे Contact में है, हम लोगों ने गूगल टॉक इंस्टॉल करके रखा हुआ है, हमारे जो फ्रेंड हैं उन्होंने भी करके रखा हुआ है और हमारे Contact लिस्ट में है, तो हम लोग कैसे चैटिंग स्टार्ट कर सकते हैं, ये हम लोगों को इस सेशन में देखना है। यदि मान लीजिए हम लोगों के Contact लिस्ट में वो पहले से हैं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे लर्न डेमो टू ये अवेलेबल यहाँ पे दिखा रहा है। तो इस तरह आप उनको डबल क्लिक करके आप स्टार्ट कर सकते हैं। यदि आपके Contact लिस्ट में नहीं है तो यहाँ ऐड बटन पे क्लिक करके आप उनको ऐड भी कर सकते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करने के लिए क्या करेंगे कि किसी भी जो Contact है उन पर डबल क्लिक करके हम लोग स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने के बाद जो ये स्क्रीन आएगा, इस स्क्रीन में यहाँ पे हम लोग नीचे में टेक्स्ट मैसेजेस लिख सकते हैं। और जैसे ही हम लोग एंटर की प्रेस करेंगे, जो हम लोग चैटिंग करेंगे, तो जिस भी पर्सन पे डबल क्लिक करेंगे तो उसका एक विंडो यहाँ पे खुल जाएगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो Contact वहाँ पे दिख रहा था पिछले फिगर में, वही Contact यहाँ पे खुला हुआ है। यानी मैंने डबल क्लिक करके अगर उसको खोला है तो उसी का विंडो खुला हुआ है और यहाँ पे उसके साथ जो हम लोगों की चैटिंग हो रही है वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप टेक्स्ट मैसेजेस लिखेंगे, नीचे जो टेक्स्ट बॉक्स दिख रहा है वहाँ पे टेक्स्ट मैसेज लिख करके और एंटर की प्रेस करेंगे तो वो तुरंत से वो मैसेज आपका फ्रेंड जो है वो देख पाएगा। और वो भी अगर आपको कोई मैसेज करता है जैसे यहाँ पे दिख रहा है तो वो मैसेज आपको यहाँ पे फ्लैश करेगा। तो इस तरह से गूगल टॉक के थ्रू हम लोग चैटिंग कर सकते हैं, उसको वॉइसमेल्स भेज सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। तो इस तरह हम लोगों को गूगल टॉक पहले इंस्टॉल करना है और फिर इंस्टॉल करने के बाद हम लोग अपने फ्रेंड को Contact लिस्ट में ऐड करके उनके साथ चैटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ रूल्स हैं जो कि हम लोगों को फॉलो करने चाहिए इंस्टेंट मैसेजिंग पे चैटिंग करते वक्त। जो रूल्स हमारे ईमेल्स के लिए होते हैं लगभग वही सारे रूल्स हैं हमको यहाँ भी फॉलो करने के लिए। ईमेल्स के रूल्स को ही हम लोग लगभग यहाँ पे फॉलो करते हैं। जैसे सबसे पहला है कि message should be short and to the point, यानी कि जो मैसेज है वो एकदम टू द पॉइंट होना चाहिए, छोटा होना चाहिए और बिल्कुल आपके टॉपिक से रिलेटेड होना चाहिए। उसको घुमा फिरा करके नहीं लिखना है ताकि मैसेज लेंदी हो जाए और सामने वाले को परेशानी हो। दूसरा है always introduce yourself by name if your screen name doesn't reflect it. यदि आपका स्क्रीन जो है वो आपका नाम रिफ्लेक्ट नहीं करता, किसी और नाम से आईडी बनाया है और वो रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, तो आप अपना नाम जरूर वहां पे इंट्रोड्यूस कराइए ताकि सामने वाले को पता चले कि उनके साथ कौन चैटिंग कर रहा है या करने की कोशिश कर रहा है।
Always ask if the other person has time to chat first. आप किसी से चैटिंग करने से पहले सामने वाले को ज़रूर पूछ लीजिए कि वो आपके साथ चैटिंग करना चाह रहे हैं कि नहीं, उनके पास टाइम है कि नहीं आपके साथ चैट करने के लिए। Regardless of how important you think what you have to say is it's not going to be well receiving if the recipient is busy. आप बहुत अच्छी बात करना चाहते हैं, आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप सामने वाले से चैटिंग करना चाहते हैं, बट अगर वो बिजी है तो आपका जो मैटर है, जो आप जिस तरीके से आप उनके साथ चैट करना चाहते हैं वो नहीं हो पाएगा, वो एक फॉर्मेलिटी के तौर पर रह जाएगा। In a business environment know exactly what you want to discuss. अगर आप बिजनेस के तौर पे चैटिंग करते हैं तो आपको सबसे पहले ये जरूर पता होना चाहिए कि आप बिजनेस से रिलेटेड क्या डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि टॉपिक पहले डिक्लेयर्ड होना चाहिए। आप सामने वाले को भी टॉपिक बता सकते हैं और टॉपिक डिक्लेयर करके उसके बाद आप उसके ऊपर मीटिंग करिए, चैटिंग करिए। Type your message in upper case is extremely rude. जो हम लोग मैसेजेस लिखते हैं जनरली, अभी हम लोगों का प्रैक्टिस भी है कि हम लोग स्मॉल लेटर्स में यानी कि लोअर केस में टेक्स्ट लिखते हैं, बट यदि हम लोग अपर केस में लिखते हैं तो typing your text your messages is upper case is extremely rude. यानी कि जब भी हम लोग अपर केस का मैसेज लिखेंगे तो वहाँ पे क्या होगा कि उसको रूड माना जाता है, यानी कि माना जाता है कि आप बहुत एग्रेसिव ढंग से, बहुत गुस्से में आप उनको कुछ लिख रहे हैं। यानी अपर केस टेक्स्ट को अवॉइड करना है, लोअर केसेस को लिखना है, अपर केसेस को अवॉइड करना है, ताकि सामने वाले को ऐसा ना लगे कि आप गुस्से में हैं या आप बहुत टेंशन में आकर के उनसे चैटिंग कर रहे हैं। Give people time to respond. आप कई बार ऐसा होता है कि हमारे मन में क्वेश्चन आ रहा है, हम क्वेश्चन पे क्वेश्चन, क्वेश्चन पे क्वेश्चन या कोई भी टॉपिक पे टॉपिक उनको पूछे जा रहे हैं, वो बताए जा रहे हैं, उनको मौका दीजिए, सामने वाले को मौका दीजिए कि वो भी रिस्पॉन्ड कर सके। आपने अगर एक क्वेश्चन पूछ लिया है तो उसका जवाब देने का आप थोड़ा इंतजार करिए। ऐसा नहीं कि आपका उनका जवाब आने से पहले आपने दूसरा क्वेश्चन पूछ दिया, दूसरा जवाब आने से पहले आपने तीसरा पूछ दिया, तो उस केस में क्या होगा कि वो प्रॉपरली आपके सारे क्वेश्चन को रिस्पॉन्ड नहीं कर पाएंगे, आपके हर चीज़ का जवाब नहीं दे पाएंगे, क्योंकि अगला क्वेश्चन जो क्वेश्चन का वो जवाब देने जा रहे थे उसके बाद जो आपने क्वेश्चन पूछ लिया तो उसका व्यू चेंज हो जाएगा। तो इस पे ध्यान रखना है कि उनको रिस्पॉन्ड करने के लिए थोड़ा समय जरूर देना है। Wherever possible give the person you are communicating with your individual in undivided attention. Sorry, तो यहाँ पे आप जहाँ भी हों तो आप, आप जो पर्सन आपसे चैटिंग कर रहे हैं उनको ध्यान रखना है कि आपका ध्यान नहीं बटना चाहिए, आप प्रॉपरली उनको अटेंशन दे पाइए। ऐसा नहीं कि आप काम करते करते उनके साथ चैटिंग कर रहे हैं या कोई दूसरा चीज़ में आपका ध्यान बट रहा है, डिस्ट्रैक्ट हो रहा है आपका जो ध्यान है, और आप उनके साथ चैटिंग कर रहे हैं तो चैटिंग नहीं हो पाएगा। फिर जो मैसेजेस, जो ज़रूरी चीज़ें हैं, ज़रूरी पॉइंट्स हैं या ज़रूरी मैसेजेस हैं, वो छूट जाएंगे, आप ना बता पाएंगे ना आप सुन पाएंगे। It's important to properly end an I M conversation. देखिए, इंस्टेंट मैसेजिंग जो भी है, जो कन्वर्सेशन आपका चल रहा है, उसको प्रॉपरली उनको बता करके बंद करना चाहिए, ना कि हम उसको अपने तरफ से चैटिंग ओवर समझ करके हम उठकर कहीं चले गए और अपना काम करने लगे और वो बेचारे बैठ करके आपका इंतजार कर रहे हैं कि आप कब आएंगे, उनको बताएंगे कि चलो भाई चैटिंग ख़त्म हो गई, तो वो आपके इंतजार में लगे हैं। ऐसा नहीं करना है, बल्कि आपको जब चैटिंग ख़त्म करनी है तो प्रॉपरली उनको बताइए कि देखिए आज ये चैटिंग हम लोग यहीं पर रोक रहे हैं, और प्रॉपरली अपना आईएम का जो सॉफ्टवेयर है उसको बंद करके फिर वहाँ से निकलिए। अब हम लोग जीमेल से कैसे चैटिंग कर सकते हैं, तो जैसा हम लोगों ने देखा चैटिंग करने के लिए गूगल टॉक से, वैसे ही हम लोग चैटिंग कर सकते हैं अपना जीमेल अकाउंट खोल करके, और वहाँ पे भी आपको Contact का लिस्ट दिखाएगा। यहाँ पे एक लाइव एग्जांपल मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये यहाँ पे हमारा एक जीमेल अकाउंट है और इस जीमेल अकाउंट पे यहाँ जब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको चैट ऑप्शन दिख रहा है लेफ्ट साइड में। ये जो चैट ऑप्शन है, इसी में अगर आप देख रहे हैं जो भी पर्सन आपके साथ चैट में इन्वॉल्व होंगे उनका एक लिस्ट आएगा, और जो अभी लाइव होंगे, यहाँ पे देखिए ग्रीन डॉट आ रहा है तो उनका ग्रीन डॉट आएगा, जो लाइव नहीं होंगे उनका ग्रीन डॉट नहीं आएगा। आप किसी पर्सन को सर्च करके भी ऐड कर सकते हैं, या प्लस पे क्लिक करेंगे अगर, और क्लिक करने के बाद अभी आप देख पा रहे हैं मेरे Contact में कोई भी पर्सन नहीं है। मैं किसी को सर्च कर रहा हूँ, सपोज मैं यहाँ पे किसी का अपने फ्रेंड का नाम टाइप कर रहा हूँ, तो आप देखिए यहाँ पे उनका नाम आ गया, और नाम आने के बाद यहाँ पे हम लोग इनवाइट ऑप्शन पे क्लिक करके उनको हम लोग ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही इनवाइट पे क्लिक करेंगे तो वो पर्सन हमारे Contact लिस्ट में ऐड हो जाएंगे और उसके बाद उनके साथ हम दोबारा से चैटिंग कर पाएंगे। तो ये प्रोसेस है। इस तरह से हम लोग गूगल जो हमारा जीमेल अकाउंट है, यहाँ पे हम लोग टेक्स्ट चैटिंग तो करते ही हैं, हम लोगों का जो चैटिंग है, जो हमारा मेल्स आते हैं और हम लोग जो मेल भेजते हैं वो तो करते ही हैं, बट हम लोग इंस्टेंट चैटिंग भी उनके साथ कर सकते हैं। उसके लिए उनको सबसे पहले Contact लिस्ट में डालना पड़ेगा और फिर उन पर क्लिक करके हम लोग चैटिंग कर सकते हैं। तो ये हमारा जीमेल के थ्रू चैटिंग है। यहाँ पे वही फिगर में समझाया गया है, ये मेल्स हैं और यहाँ पे चैटिंग के ऑप्शंस हैं। कंपोज पे क्लिक करेंगे तो हम लोग नए मेल्स तैयार कर सकते हैं, हम लोग राइट करके भेज सकते हैं। जीमेल पे चैटिंग करने के लिए जब आप चैटिंग यानी कि जो आपको पर्सन वहाँ पे दिख रहे हैं, जो Contact लिस्ट में है, सेम उसी तरह आपको डबल क्लिक करके उसको ओपन करना है। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे एक पॉपअप मेनू खुल जाएगा और उस पॉपअप मेनू में आप जो है वो मैसेजेस यहाँ पे टाइप करेंगे और आपको जैसा यहाँ ये दोनों सेम ही फिगर, यहाँ पे आधा पोर्शन कटा हुआ है, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे दोनों का मैसेजेस दिखेगा और नीचे आपको मैसेजेस टाइप करने हैं जो आप उनको सेंड करना चाहते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है।
टाइपिंग स्टार्ट जब आप करेंगे तो आप वो इस एरिया पे क्लिक करेंगे और क्लिक करके आप वहाँ से टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे याहू। yahoo messenger से यदि आप चैटिंग करते हैं सपोज, तो आपको सबसे पहले अपने कंप्यूटर में yahoo messenger application download करना है, इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये रेड कलर से उसका एड्रेस दिया है, जिस लोकेशन पे आप, जहाँ से आपको डाउनलोड करना है। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दे दूंगा, जिससे कि आप yahoo messenger को अपने कंप्यूटर पे डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद उसको इंस्टॉल कर सकते हैं और इंस्टॉल करके अपने कंप्यूटर पे चैटिंग कर सकते हैं। जैसा हमने दो अकाउंट देखे, गूगल टॉक देखा, जीमेल देखा, सेम उसी तरह से यहाँ भी आपको लॉगिन करना है। जो लोग लाइव होंगे उनके साथ आप टेक्स्ट चैटिंग कर सकते हैं। तो ये सारा तरीका है जिसके थ्रू आप किसी भी इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर के थ्रू चैटिंग कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर के थ्रू चैटिंग करने में आ, समझ में आया होगा कि किस तरह हम लोग चैट कर पाएंगे। आप इसको प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं। यदि नहीं समझ में आता है या इससे रिलेटेड कोई कंफ्यूजन रहता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं उसके ऊपर डिटेल में आपको पूरे सॉफ्टवेयर का डिटेल वीडियो बना करके समझा दूंगा कि कैसे चैटिंग करना है, कैसे लोगों को जोड़ना है। बट सिलेबस के आधार पर जो हम लोगों को पढ़ना है उसके आधार पर ये सारा चीज़ मैंने आपको बताया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। So thank you for watching the video.